खेसारी लाल यादव के दाहिना हाथ कहे जाने वाले Rajiv Sharma कह रहे हैं कि जब vishal singh khesari lal yadav की टीम के लोगों को मारने आया था तो मारा क्यों नहीं, पटना क्यों निकल गया? जब उसका बनारस आने का मेन मकसद ही मारपीट करना था तो आकर अच्छे से मारपीट कर लेना चाहिए था, तब पटना जाना चाहिए था। सिर्फ सोशल मीडिया पर लाइव आकर बोलने से और सोशल मीडिया पर झगड़ा करने से कुछ नहीं होता है। आप आए थे तो आपको विवेक सिंह को या टीम खेसारी को मार कर जाना चाहिए था, तब हम मानते कि आपके अंदर दम है, वरना सोशल मीडिया पर भौंकने से कुछ नहीं होगा। और Rajiv Sharma ये सारी बातें अपने एक निजी इंटरव्यू में कह रहे थे। बाकी आपको बता दें कि Rajiv Sharma को लेकर अक्सर कहा जाता है कि राजीव khesari lal yadav की टीम के वो सदस्य हैं जो khesari lal yadav को गाली देने वाले इंसान और खेसारी के खिलाफ उल्टा सीधा बोलने वाले, न्यूज बनाने वाले यूट्यूबर्स पर तुरंत एफआईआर करवाकर जेल भिजवा देते हैं। और राजीव ऐसा कई बार कर भी चुके हैं, इसलिए Rajiv Sharma को हिट मशीन khesari lal yadav को दाहिना हाथ कहा जाता है। बाकी हम आपको बता दें कि बनारस वाली मीटिंग के बाद पवन खेसारी की तरफ से, इन दोनों की टीम की तरफ से पवन खेसारी विवाद पर कोई कुछ नहीं बोल रहा था। उस मीटिंग के बाद से दोनों लोग शांति तरीके से अपना अपना काम कर रहे थे। यहाँ तक कि कोई उस विषय पर मीडिया में आकर इंटरव्यू भी नहीं दे रहा था। बात बात पर लाइव आकर उल्टी सीधी बातें बोलने वाले खेसारी के लोग, लाइव आने वाले खेसारी के लोग भी एकदम शांत हो चुके थे। खेसारी भी अपने काम में व्यस्त थे, सारी चीजों से अनजान बनने का नाटक कर रहे थे। लेकिन कुछ यूट्यूबर्स Pawan Singh के भाई vishal singh का इंटरव्यू लेकर इस मामले को फिर से उकसा दिए हैं। और अभी इधर Rajiv Sharma भी इंटरव्यू दिए हैं जिसमें vishal singh को फिर से ललकार रहे हैं। आइए जानते हैं पूरा मामला क्या है, लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम है डॉली पांडे, मेरे साथ है कैमरामैन विशाल और आप देख रहे हैं Janata junction. Power star Pawan Singh के छोटे भाई vishal singh बनारस वाले मीटिंग के बाद पहली बार पटना में एक इंटरव्यू देते हैं, जिसमें वो khesari lal yadav के यूट्यूबर महेश पांडे को मारने की खुली धमकी देते हैं और कहते हैं कि महेश पांडे मुझे जहां भी मिलेगा मैं उसको जरूर मारूंगा और मारकर वीडियो भी बनाऊंगा। महेश पांडे कहते हैं कि मैं मारने से पहले पवन भैया से पूछूंगा भी नहीं। उसके बाद इधर khesari lal yadav की टीम मेंबर Rajiv Sharma भी मीडिया में इंटरव्यू देते हैं और यूट्यूबर जब Rajiv Sharma से पूछता है कि vishal singh फिर से खेसारी के लोगों को मारने की धमकी दे रहे हैं, इस पर आपका क्या कहना है, तो Rajiv Sharma ने कहा कि अगर vishal singh विवेक सिंह को मारने के लिए ही आया था तो मार कर क्यों नहीं गया, बिना मारे क्यों चला गया? अगर उसके अंदर इतना दम था तो टीम खेसारी को मार कर जाना चाहिए था। उसके बाद Rajiv Sharma से यूट्यूबर कहता है कि Pawan Singh के जितने भी लोग हैं उन सबका कहना है कि khesari lal yadav की टीम के लोग Pawan Singh के छोटे भाई vishal singh से डर गए, इसलिए सॉरी बोलकर मामले को खत्म किया गया। इस पर Rajiv Sharma कहते हैं कि कौन किससे डर गया ये तो बाद में पता चलेगा, अभी हम लोग बस इसलिए चुप है क्योंकि खेसारी भैया हम लोगों को कुछ भी बोलने से मना किए हैं, क्योंकि वो नहीं चाहते हैं कि हम लोग फालतू का लड़ाई झगड़ा मारपीट करें। इससे अपनी इंडस्ट्री की बदनामी होती है, अपनी इंडस्ट्री अपनी भाषा की छवि खराब होती है, जो कि अच्छी बात नहीं है। वरना जिस दिन भैया का आदेश आ जाएगा उस दिन हम लोग सबको बता देंगे कि किसमें कितना पावर है। राजीव शर्मा कह रहे हैं कि हम लोग अभी चुप इसलिए हैं क्योंकि वो लोग कुछ भी बोले जा रहे हैं, वरना हमको पता है कि जिस दिन हम लोग बोलने पर आएंगे, जिस दिन हम लोग लड़ने पर आएंगे, उस दिन सबसे पहले vishal singh डर के मारे भाग जाएगा। बाकी राजीव शर्मा का कहना है कि खेसारी लाल यादव इतना आगे कैसे बढ़ रहे हैं, ये बात पवन सिंह के लोगों को हजम नहीं कर पा रहे हैं। इसी बात से पवन सिंह के लोगों को दिक्कत हो रही है, इसलिए वो खेसारी लाल यादव को पीछे करने के लिए इस तरीके की साजिश कर रहे हैं ताकि खेसारी लाल यादव और उनकी टीम के लोगों का काम डिस्टर्ब किया जा सके, खेसारी को पीछे किया जा सके। लेकिन हम लोगों को अच्छे से पता है कि डिस्टर्ब नहीं होना है, इसलिए हम लोग इस वक्त किसी की बातों पर ध्यान नहीं दे रहे हैं, सिर्फ अपने काम पर फोकस कर रहे हैं। ऐसे में जिसको जो समझ आ रहा है वो वही बोलता जा रहा है। लेकिन जिस दिन मारपीट करना होगा, जिस दिन अच्छे से दोनों लोग को अखाड़ा में बुलाया जाएगा और अच्छे से मारपीट होगा, अच्छे से दोनों लोग फरिया लेंगे, तब पता चल जाएगा कि कौन कितना पावरफुल है। उसके बाद यूट्यूबर जब राजीव शर्मा से पूछता है कि खेसारी लाल यादव के ऊपर हमेशा ये आरोप लगाया जाता है कि पवन सिंह को हर बार खेसारी लाल यादव ही विवाद के लिए उकसाते हैं, वरना पवन सिंह तो चुप रहते हैं। इस पर राजीव शर्मा ने कहा कि अगर पवन सिंह को खेसारी लाल यादव उकसाते भी हैं तो खेसारी भैया पवन सिंह को अगर कुछ बोलते भी हैं तो खेसारी की बातों का जवाब भी पवन सिंह को देना चाहिए, ना कि पवन सिंह के भाड़ा वाले सार को। राजीव कहते हैं कि अगर पवन सिंह खेसारी लाल यादव को कुछ कहेंगे, उनको गाली देंगे, तो उसका जवाब भी खेसारी भैया देंगे, ना कि हम लोग देंगे। आगे राजीव शर्मा अपने इंटरव्यू में vishal singh को कहते हैं कि आप पवन सिंह के साला हैं, वो बात ठीक है, लेकिन आप खेसारी लाल यादव की बातों का जवाब क्यों देते हैं? अपने जीजा जी को बोलिए जवाब देने के लिए, आप तो खेसारी लाल यादव के चक्कर में है ही नहीं। राजीव शर्मा कहते हैं कि vishal singh जितना पढ़े लिखे हैं उससे दुगना पढ़ा लिखा खेसारी लाल यादव ने अपने लिए मैनेजर रखा है। बाकी अब देखना यह होगा कि राजीव शर्मा के इस बयान पर पवन सिंह की टीम के लोगों का क्या कुछ बयान सामने आता है। बाकी इस पूरे मामले से जुड़ा कोई भी नया अपडेट सामने आएगा तो हम आपको जरूर बताएंगे। फिलहाल इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं और मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ। तब तक मुझे इजाजत दीजिए, धन्यवाद।